ये तो शायद आप जानते हैं कि फास बोलर्ज बॉल के एक हिस्से को चमकाते हैं और दूसरे हिस्से को खुर्दरा ही रहने देते हैं इससे गेंद फेकने पर खुर्दरी सतह पर हवा का फ्लोट टर्बिलेंट हो जाता है खुर्दरी सतह पर एयर प्रेशर शाइनी साइड के मुकाबले कम होता है और गेंद खुर्दरी सतह की तरफ मुड़ जाती है मगर आज कल तो फास बोलर्ज रिवर्स स्विंग भी करने लगे हैं ये रिवर्स स्विंग क्या है कैसे होता है ये कुटि कर्फ दिरिवर्स स्विंग क्या रिवर्स स्विंग में तकि नियम तोड़ती है या पिर इसमें कोई साइंस और सवुंग या फिर ककी तरह के पुर्दरी सतह की तरफ नहीं और शाइनी आइड की तरफ स्विंग करती है इसको एक तरह का चमतकार भी समझ सकते हैं या फिर विज्ञान से समझा भी सकते हैं बॉल के पुराने होने पर एक ऐसा मोड आता है जब बॉल की खुर्दरी सतेह का वजन दूसरे हिस्से के मुकाबले हलका हो जाता है हाला कि एरो डैनेमिक्स के सिध्धान्त ये कहते हैं कि गेंद लो प्रेशर की तरफ यानि की खुर्दरी साइड की तरफ स्विंग करे जब बॉल का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से बहुत भारी हो जाता है गेंद भेकने पर शाइनी साइड का वजन ज्यादा होने के कारण बॉल शाइनी साइड की तरफ स्विंग करती है और इसी को रिवर्स स्विंग कहते हैं इंडियन सब कॉंटिनेंट की विकेट्स पर बॉल जल्दी पुरानी होती है इसलिए यहां पर रिवर स्विंग ज्यादा देखने को मिलता है मगर नई गेंद से स्विंग करना भी कला और विज्ञान है नई गेंद में दोनों हिस्से चमकते हैं और इसलिए बॉल को सीधे फेकने से बॉल किसी भी तरफ स्विंग नहीं करेगी गेंद बाज बॉल को स्विंग कराने के लिए एक तरफ प्रेशर घटा देते हैं बहुत साधारन तरीका है नई गेंद से स्विंग कराने के लिए गेंद बाज बॉल की सीम को तिर्ची पकड़ते हैं बॉल के एक तरफ हवा का फ्लो सीम से टक्रा कर टर्बिलेंट हो जाता है, दूसरी तरफ हवा का फ्लो स्मूध होता है, जिस तरफ हवा टर्बिलेंट होती है, उधर प्रेशर कम होता है, और बॉल उसी तरफ मुर जाती है. इन तीनों उधारनों से एक चीज तो साफ है कि तेज गेंदबाजी का हुनर सिर्फ तेज फेकना ही नहीं पर गेंद की सीम को सीधी रखने पर भी निर्भर है गेंद की सीम को सीधी रखने के लिए गेंदबाज गेंद को बैक्स्पिन कराते हुए डालते है गेंद की backspin की वज़े से gyroscopic action काम करता है अगर गेंद की seam थोड़ा सा डगबगाए तो spin की वज़े से उल्टी दिशा में torque लगता है जो seam को सीधी रखता है ये backspin जितनी तेज होगी गेंद की seam उतनी ही सीधी रहेगी और swing उतनी ही ज्यादा होगी क्या होगी क्या है क्या दो क्या है झाल क्या है